तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी मटर मसाला पूड़ियों की रेसिपी। इतना आसान है इन्हें बनाना कि बस सोचो और बना लो। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बना के खा सकते हैं। और ये खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं कि चाहे बच्चे हों या बड़े, सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच सौंफ ली है, इसको जार में डाल देंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। साथ ही इसमें डालेंगे आधा इंच अदरक, जिसे हमने इस तरीके से काट के लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे चार हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पर छोटे साइज़ की हरी मिर्च ली है। अगर आप बड़े साइज़ की ले रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब हम इनको दरदरा पीस लेंगे। तो हमने इनको पीस लिया है। इस तरीके से पीसने से मसाले का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप हरी मटर। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन अभी मटर का सीज़न है तो मैंने यहाँ पर ताज़ी मटर ली है। अब इसमें एक से दो चम्मच पानी डालेंगे और इसको बारीक पीस लेंगे। तो हमने इसको पीस लिया है, आप देख सकते हैं हमने इसको एकदम बारीक पीसा है। और अब हम इसको बाउल में निकाल लेते हैं। साथ ही अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो वन फोर चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला। इसी के साथ इसमें डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच अजवाइन और साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हम चम्मच से अच्छे से मिला लेते हैं। इस तरीके से मसाले मटर में अच्छे से मिल जाएँगे। और अब मैंने यहाँ पर लिया है दो कप गेहूँ का आटा। अब थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालते जाएँगे और इसको अच्छे से मिलाते जाएँगे। तो जितने आटे की हमें ज़रूरत होगी उतना आटा हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे और इसको मिलाते हुए इसका डो बना के तैयार कर लेंगे। तो हम यहाँ पर पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। मटर के पेस्ट से ही हम आटा गूँथ के तैयार करेंगे। तो हमने आटे को अच्छे से गूँथ लिया है। अब पूड़ियाँ हमारी खस्ता बने, इसके लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल आप जो भी खाते हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब आटा अच्छे से फूल जाए, इसके लिए हम इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। तो आटे को रखे हुए पाँच मिनट हो चुके हैं, आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसमें से अब थोड़ा सा आटा लेंगे और इस तरीके से इसकी लोई बना के तैयार कर लेंगे। तो आप अपनी पसंद के अनुसार बड़ी या छोटी लोई बना सकते हैं। आप किचन सरफेस पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसको बेल लेंगे। तो इसको थोड़ा सा मोटा ही बेलेंगे। तो हमने पूड़ी को बेल लिया है, अब हम इसको प्लेट में रख देते हैं और इसी तरीके से हम सारी पूड़ियाँ बेल कर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बना के खा सकते हैं। तो हमने सारी पूड़ियाँ बेल के तैयार कर ली हैं। चलिए अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने तेल को पहले गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम पूड़ी को तेल में डाल देते हैं और कलची से इसको हल्का सा दबाते जाएँगे। इस तरीके से पूड़ी अच्छे से फूल जाएगी।
तो जब आप इस तरीके से बनाएँगे तो हर एक पूड़ी अच्छे से फूली फूली बनेगी। तो आप देख सकते हैं पूड़ी कितने अच्छे से फूल गई है। अब हम इसको पलट देते हैं और दूसरी तरफ़ से भी ऐसे अच्छे से सेक लेंगे। तो पूड़ी दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक चुकी है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम बाकी की पूड़ियाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों ध्यान देने वाली बात, हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अगर आप इन्हें लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो पूड़ियाँ अच्छे से फूलेंगी नहीं और अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो पूड़ियाँ ऊपर से सिक जाएँगी और अंदर से कच्ची रह जाएँगी। तो हमने सारी पूड़ियाँ बना के तैयार कर ली हैं। अपने ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बना के खा सकती हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।